Hello friends, welcome to my YouTube channel VS Knowledge. Friends, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Uttar Pradesh police jail warden fireman की वैकेंसी का एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। इस एडमिट कार्ड को कैसे डाउनलोड करेंगे, इसी विषय में आज यह कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश पुलिस का यहाँ ऑफिशियल साइट है, जहाँ पे मैं आप लोगों को उत्तर प्रदेश जेल वार्डन और फायरमैन की वैकेंसी का नोटिफिकेशन दिखाने वाला हूँ। इस वैकेंसी का एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है और नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं पुरुषों एवं महिलाओं के लिए जेल वार्डर, फायरमैन पुरुष एवं आरक्षी घुड़सवार पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती 2016 की लिखित परीक्षा हेतु अभ्यर्थियों को प्रवेश पत्र डाउनलोड करने के विषय में। फ्रेंड्स, यह नोटिफिकेशन आप डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं डिटेल में। फ्रेंड्स, एडमिट कार्ड का यहाँ नोटिफिकेशन मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, आप यहाँ पे जाके यह नोटिफिकेशन डिटेल में चेक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब मैं आप लोगों को जेल वार्डन और फायरमैन की वैकेंसी का एडमिट कार्ड डाउनलोड करना सिखाऊंगा। फ्रेंड्स, इस साइट का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्ट क्लिक करके इस साइट पे आ जाएंगे। फ्रेंड्स, आने के बाद सबसे पहले यहाँ पे एग्जांपल दिया है, तो आप कुछ एग्जांपल यहाँ पे रीड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि एग्जांपल दिया है, for application number nine eight seven six five four three two one, please enter as F nine eight seven six five four three two one. Friends, अगर आपने फायरमैन के लिए अप्लाई किया है तो आपको अपने एप्लीकेशन नंबर के आगे एफ़ लगाना होगा, और अगर आपने जेल वार्डन के लिए अप्लाई किया है तो आपको अपने एप्लीकेशन के आगे जे लगाना होगा। फ्रेंड्स, लगाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप अपना जहाँ पे लिखा है कैंडिडेट लॉगिन, यहाँ पे आपको एप्लीकेशन नंबर डालना पड़ेगा। एप्लीकेशन डालने के बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिल करना पड़ेगा। फिर यहाँ पे I am robot पे चेकआउट करना है। चेकआउट करने के बाद यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डालना है। एप्लीकेशन नंबर डालने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे जेल वार्डन का था तो मैं अपने एप्लीकेशन के आगे जे लगाऊंगा। जे लगाने के बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करूँगा। सबसे पहले यहाँ पे मंथ सेलेक्ट करूँगा। मंथ सेलेक्ट करने के बाद ईयर सेलेक्ट करना है। ईयर सेलेक्ट करने के बाद फिर डे सेलेक्ट करना है। फ्रेंड्स पहले ईयर सेलेक्ट कर लेता हूँ। ईयर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे डे सेलेक्ट करना है। डे सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे चेकआउट पे क्लिक करना है, जहाँ पे लिखा है I am not robot, यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा फ्रेंड्स, तो आपको यहाँ पे इसको वेरीफाई करना पड़ेगा। फ्रेंड्स मैं वेरीफाई कर लेता हूँ। वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सही का निशान आ गया ग्रीन कलर में। फिर आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना होगा। लॉगिन पे मैं क्लिक करता हूँ फ्रेंड्स। फ्रेंड्स लॉगिन करते ही कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होके आएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, जैसा कि यहाँ एडमिट कार्ड आ चुका है, देख सकते हैं आप। फिर यहाँ पे आपको इंग्लिश का ऑप्शन है, आप इंग्लिश या हिंदी दोनों में सेलेक्ट करके अगर आपको इंग्लिश में चाहिए तो इंग्लिश सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर आपको अपना एडमिट कार्ड हिंदी में चाहिए तो हिंदी सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन है फ्रेंड, प्रिंट कर सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ आप देख सकते हैं एडमिट कार्ड आ चुका है ओपन होके। फिर यहाँ पे कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स दिए हैं, आप उनको रीड कर लीजिएगा। आपके भी एडमिट कार्ड में दिया रहेगा फ्रेंड्स, आप उस उसको ध्यानपूर्वक रीड करिएगा। फिर इंस्ट्रक्शन दिया होगा, आप इंस्ट्रक्शन भी रीड कर लीजिएगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अगर आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, मैं आप, आप लोगों को एडमिट कार्ड डाउनलोड करके दिखाऊंगा। फ्रेंड वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा और ऐसे ही मोर अपडेट्स के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा। जय हिंद फ्रेंड्स।